हेलो बच्चों, आज मैं आपको class 9 का चैप्टर नंबर 10 वृत्त, इसके कुछ important questions कराऊंगी वन मार्क के। मतलब जो वन मार्क में क्वेश्चंस जैसे आते हैं, जिस तरीके से फिगर वाले क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, कई बार हमारे पास फिलिंग द ब्लैंक्स भी आ जाते हैं, तो वो आज हम करेंगे। तो कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर निकाले हैं जो important questions हैं, मतलब कई बार पेपर में आए हुए क्वेश्चंस हैं ये। चलिए देख लेते हैं। टोटल टेन क्वेश्चन है हमारे पास, ज़्यादा नहीं है, टेन ही है, लेकिन हाँ इससे आपको ये पता चल जाएगा कि वन मार्क के क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे, ठीक है। और फिगर वाले जो ये आकृति बनी हुई होती है, ये वाले क्वेश्चन आपको करने भी आ जाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न एक आपके पास यहाँ पर है, किसी वृत्त का एडी एक व्यास है और एबी एक जीवा है। यदि एडी थर्टी फोर सेंटीमीटर है, एबी थर्टी सेंटीमीटर है, तो वृत्त के केंद्र से एबी की दूरी ज्ञात करनी है। क्या दूरी होगी वो आपको बतानी है। देखो आकृति यहाँ पर नहीं दी हुई है, ये हमने खुद से बनाई। तो मैंने पहले क्या किया, एक वृत्त बना लिया, उसमें एडी ये एक व्यास बना दिया ये वाला, साथ के साथ एबी बनाना था जीवा, तो मैंने उसको ऊपर की साइड बना दी जीवा को। आपकी मर्जी, आप ये जीवा ऐसे नीचे की साइड भी बना सकते हैं, एक ही बात है। आपको इस क्वेश्चन में बताना क्या है कि जो ये केंद्र है आपके पास ओ, इससे जो ये जीवा है ये कितनी दूरी पर है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो मैंने यहाँ पर बताया क्या किया है, सबसे पहली बात तो एक लंब डाल दिया ए बी के ऊपर ओपी, ये मैंने खुद से रचना की कि ओपी को एबी के ऊपर क्या किया, एक लंब डाल दिया ओपी। अब आपको पता है जब भी किसी रेखाखंड के ऊपर लंब डलता है तो वो उसे दो बराबर भागों में बांट देती है। तो ये मेरे पास पहले एबी था, है ना, अब यहाँ पर पी और आ गया, यहाँ पर ओ तो है ये केंद्र मेरा, तो अब ये एपी जो है ना वो पीबी के बराबर हो जाएगा, हो जाएगा ना। तो पूरा एबी मेरे पास तीस है, तो ये दो भागों में बट गया, तो पंद्रह पंद्रह हो जाएगा, ये भी पंद्रह हो जाएगा और ये भी पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब चलो मेरा एपी तो यहाँ से निकल गया। अब बात आती है इसकी ओ ए की। तो देखो एडी मेरे को पूरा व्यास दे रखा है, तो मैं व्यास से अपनी त्रिज्या निकाल सकती हूँ बहुत आसानी से। और ये ओ ए जो है मेरे पास यहाँ आकृति में, ये मेरे पास त्रिज्या ही है इस वृत्त की। तो ये पूरा थर्टी फोर है मेरे पास व्यास, तो टू से डिवाइड करूंगी तो त्रिज्या आ जाएगी मेरे पास सेवनटीन, तो ओ ए भी आ गया। ये सब चीजें मैंने यहाँ पर निकाल के दिखा रखी है आपको, ये रही, ठीक है। अब हम बात करते हैं सिर्फ इस त्रिभुज की, जो ये ऐसे यहाँ पर एक त्रिभुज बन गया है, जिसको नाम अगर मैं बोलूँ क्या है उसका, ओपीए है जिसका नाम। तो ये मेरा एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। समकोण त्रिभुज में मेरे को ये पता है एपी, ये पता है ओए, हाँ ओपी नहीं पता, और यही तो मुझको निकालनी है कि जीवा और केंद्र के बीच में कितनी दूरी है। तो इतनी तो दूरी है जीवा और केंद्र के बीच में। ये रही मेरी वो जीवा और ये रहा मेरा केंद्र, इनके बीच की दूरी मेरी ओपी है। तो इसका मतलब ओपी मुझको निकालना है। तो मैंने क्या किया, पाइथागोरस प्रमेय लगाई और ओपी निकाल दिया। पाइथागोरस प्रमेय इसलिए लगाई क्योंकि समकोण त्रिभुज है, और दूसरी बात इसकी दो भुजाएं तो पता ही थी, ये पंद्रह है मेरे पास और ये सत्रह है, तो तीसरी भुजा आसानी से निकल जाएगी। तो देखो यहाँ पर मैंने वही किया, ये रहा।
तो पाइथागोरस प्रमेय मैंने लगाई तो ओ ए का square A P square plus O P square के बराबर हो गया। ये मुझे सत्रह पता था तो सत्रह का स्क्वायर, ये पंद्रह का स्क्वायर, ये ऐसे ही छोड़ दिया। फिर two eighty nine, two two five आ गया, ओ पी स्क्वायर आ गया मेरे पास सिक्सटी फोर, तो इसका मतलब ओ पी कितना आ गया, एट सेंटीमीटर। तो इसका मतलब आ, केंद्र से जीवा की दूरी कितनी दूर, कितनी दूरी है उनके बीच में, एट सेंटीमीटर की। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। कह रहा है आकृति में यदि ओ ए दे रखा है फाइव सेंटीमीटर, इस बार आपको ये आकृति दे रखी है पहले से, ठीक है, ए बी दे रखा है एट सेंटीमीटर तथा ओ डी जीवा ए बी पर लंब है तो सी डी बराबर है, तो सी डी किसके बराबर है वो आपको निकालना है। देखो पहले समझते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। आकृति देखो आप, सिर्फ आपको ओ ए दे रखा है, ओ ए तो आपकी त्रिज्या है ना ये, क्योंकि ये केंद्र से जा रही है, ये आपको पांच दे रखी है और पूरी ए बी आपको दे रखी है। ध्यान दीजिएगा ये आपकी जीव क्या कहते हैं व्यास नहीं है, ये आपकी ये आपकी जीवा है, क्योंकि व्यास तो होता है जो केंद्र से जाता है, जबकि ये केंद्र से नहीं जा रहा है, ठीक है ना। तो ए बी आपकी जीवा है। हाँ एक चीज आपको और दे रखी है कि जो ओ डी है ना वो इस पे लंब है ए बी के ऊपर। अब भी हमने बात की थी कि जब भी लंब होता है तो इसे दो बराबर भागों में बांट देता है ये, तो ये पूरी आठ है ए बी, तो इसका मतलब चार ही हो जाएगी और चार ही हो जाएगी, है ना। अब मुझे निकालना क्या है, मुझको तो ये सी डी निकालना है सिर्फ नीचे वाला ये। तो देखो ऐसा करती हूँ मैं ना पहले पाइथागोरस प्रमेय से ओ सी निकाल लेती हूँ। क्यों? क्योंकि जो ये मेरे पास ओ ए सी त्रिभुज बन रहा है, ये समकोण त्रिभुज बन रहा है, इसमें दो भुजाएं मुझे पता है, तीसरी भुजा मैं निकाल सकती हूँ पाइथागोरस प्रमेय से। तो मैंने वही केस में पाइथागोरस प्रमेय लगा दी ए ओ सी में, ये ओ है, ठीक है, हर जगह यहाँ पर ओ लिखा हुआ है ये। तो ओ ए पता था फाइव, ओ सी नहीं पता था, ए सी पता था फोर, तो ट्वेंटी फाइव ये आ गया सिक्सटीन, इधर चला गया माइनस का, ओ सी स्क्वायर नाइन, तो ओ सी आ गया मेरे पास थ्री। देखो सिर्फ इतना आया मेरे पास थ्री, लेकिन मुझे निकालना था सी डी। अगर आप ध्यान से देखो तो ओ डी जो है ना वो आपकी इस वृत्त की त्रिज्या है, केंद्र से जा रहा है वो, और वृत्त के एक जगह पे छू रहा है। और जीवा तो सॉरी त्रिज्या तो आपके पास ओ ए भी थी, तो एक केंद्र में कितनी भी जीवा हो लेकिन उनकी लंबाई सबकी बराबर होती है, तो फिर इसका मतलब जितनी ओ ए है उतनी ओ डी होगी, होगी नहीं होगी, क्योंकि ये दोनों ही मेरी वृत्त की त्रिज्या है, दोनों की लंबाई फिर तो बराबर ही होगी। तो ओ डी मेरे पास दो भागों में बटा हुआ है, एक है ओ सी और एक है सी डी, और ये पूरा कुल मिला के ये पांच है, और ओ सी मैंने अभी निकाला तीन है, तो फिर सी डी कितना होगा, दो ही तो होगा। तो मैंने यहाँ से सी डी निकाल दिया ओ डी माइनस ओ सी करके, तो वो आ गया मेरा टू सेंटीमीटर, और मेरे को इसमें सी डी ही निकालना था।
ठीक है ना। तो ये कुछ क्वेश्चंस ऐसे ही हैं जो आपको आकृति दे रखी होगी, कई बार नहीं दे रखी होगी, करने कैसे हैं उसमें कई बच्चों को दिक्कत आती है। तो कई बार हैं ये क्वेश्चंस बार बार रिपीट हुए हुए हैं, पेपर में आए हुए क्वेश्चंस हैं, आपके एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के क्वेश्चंस भी हैं इनमें से एक दो, ठीक है। तो आप इन्हें अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए थर्ड देखते हैं। कह रहा है यदि ए बी ट्वेल्व सेंटीमीटर है, बी सी सिक्सटीन सेंटीमीटर है और ए बी रेखाखंड बी सी पर लंब है तो ए बी सी से होकर जाने वाले वृत्त की त्रिज्या होगी। आकृति देख लेते हैं। देखो कह रहा था ए बी ट्वेल्व है, बी सी सिक्सटीन है, आपको त्रिज्या निकालनी है इस वृत्त की। तो ये तो आपको दिख ही रहा है कि जो ए सी है ये आपके पास व्यास है। अब एक और चीज कह रहा था कि जो ए बी है ना वो बी सी पे लंब है, तो इसका मतलब यहाँ वो नब्बे डिग्री का कोण बना रही होगी, क्योंकि जब भी वो लंब होता है तो यहाँ नब्बे डिग्री का कोण बनता है, नब्बे डिग्री का कोण बना रही होगी। अब मुझे इस वृत्त की त्रिज्या निकालनी है, तो ऐसा करते हैं ना, पहले ये जो त्रिभुज आपके पास बन रहा है पूरा ए ओ सी, ये तो आपके पास आपको दिख रहा है समकोण त्रिभुज बन रहा है, है ना। तो ऐसा करते हैं समकोण त्रिभुज में दो भुजाएं तो पता है, पाइथागोरस प्रमेय से पहले तीसरी भुजा निकाल लेते हैं ए सी, जो कि हमारा व्यास भी है इस वृत्त का। तो वही A C square is equal to A B square plus B C square होगा, क्योंकि नाइन्टी के सामने वाला मेरा कर्ण होता है, तो वो मैंने यहाँ लिख दिया। ए बी पता है ट्वेल्व है, बी सी पता है सिक्सटीन है, दोनों का स्क्वायर करके प्लस किया फोर हंड्रेड आ गया, ए सी आ गया ट्वेंटी। लेकिन ये आपके पास व्यास आया वृत्त का, पर आपको क्वेश्चन में त्रिज्या निकालनी है, निकालनी है ना त्रिज्या, तो त्रिज्या कैसे निकलेगी, टू से डिवाइड कर दो, आपकी त्रिज्या आ जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। कह रहा है आकृति में यदि ए ओ बी वृत्त का एक व्यास हो तथा ए सी जो है वो बी सी के बराबर हो तो कोण सी ए बी ज्ञात कीजिए। चलिए पहले क्वेश्चन देख लेते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है जो ये ए ओ बी है ना, ये आपके पास एक व्यास है किसी वृत्त का, किसी क्या इसी वाले वृत्त का एक व्यास है आपके पास, ठीक है। एक और चीज कह रहा था कि जो ये ए सी है ये बी सी के बराबर है, तो फिर बताओ कोण सी ए बी ये वाला कोण कितना होगा, ये आपको बताना है। सबसे पहली बात तो जब ये दोनों भुजाएं बराबर हैं सी ए और सी बी, तो फिर ये दोनों कोण भी बराबर होंगे, बराबर भुजा के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, है ना। हमारे पास एक क्रम है कि जो भी बराबर भुजाएं होती हैं उसके जो सम्मुख कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं। तो इसका मतलब जितना एंगल ए होगा उतना ही एंगल बी होगा, पर मेरे को एंगल बी नहीं पता। अगर एंगल बी पता होता तो मैं एंगल ए आसानी से निकाल पाती, मुझे क्वेश्चन में क्योंकि ए ही निकालना है, पर नहीं पता, ना ए पता ना बी पता। अब बात करते हैं सी की। क्या सी एंगल पता है? बिल्कुल पता है, ये नब्बे डिग्री का एंगल है। क्यों? क्योंकि जो अर्धवृत्त का कोण होता है ना वो हमेशा नब्बे डिग्री होता है, और ये अर्धवृत्त पे ही बन रहा है कोण। देख लो, ये रहा आपका अर्धवृत्त यहाँ से लेके यहाँ तक का, सिर्फ ये बनना है ना नब्बे डिग्री का कोण इस पे ही, तो इसका मतलब ये नब्बे है। अब मैं इस वाले त्रिभुज में ए बी सी में त्रिभुज में क्या कर सकती हूँ, इन तीनों कोणों का योग तो वन एटी होता है, क्योंकि एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग वन एटी होता है, तो मैंने वही लिख दिया।
अब मैंने कोण ए की जगह तो कोण ए ही रहने दिया, लेकिन ना कोण बी की जगह भी कोण ए लिख दिया। क्यों? क्योंकि ये दोनों कोण तो बराबर है और मुझे क्वेश्चन में कोण ए निकालना है, इसलिए मैंने बी की जगह भी ए लिख दिया। ठीक है, कोण सी मुझे नब्बे डिग्री पता ही है, अर्धवृत्त का कोण है वो 180। यहाँ से इस 90 को उधर ले गई, माइनस का हो गया, कोण ए निकल के आ गया मेरा 45 और मुझे कोण ए ही निकालना था। इन केस अगर आपको इसमें कोण बी निकालना होता तो आप क्या करते, कोण ए की जगह बी लिखते और बी की जगह भी बी रहने देते। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ गए। इसमें भी एक आकृति दी हुई है, कह रहा है आकृति में यदि कोण ओ ए बी फोर्टी है तो ए सी बी ज्ञात कीजिए। चलो यहाँ देखते हैं। देखो ये दे रखा आपको फोर्टी और आपको ये निकालना है ए सी बी। कैसे निकालेंगे? सबसे पहली बात तो आप आकृति में ही देखो, जो ओ ए है और जो ओ बी है ये दोनों तो बराबर होंगे। क्यों होंगे बराबर? क्योंकि ये दोनों जो ये वृत्त बना हुआ है ना, इसकी त्रिज्या है दोनों ही केंद्र से जा रही है, और एक वृत्त की कितनी भी त्रिज्या हो लेकिन उनकी लंबाई हमेशा बराबर होती है। अब जब ये दोनों बराबर हैं तो ये दोनों कोण बराबर होंगे। अभी हमने क्या था, बराबर भुजाओं के सम्मुख कोण जो है वो बराबर होते हैं, है ना। तो इसका मतलब जो कोण ए है उतना ही कोण बी होगा। तो लो कोण बी तो मेरा निकल गया चालीस डिग्री। ठीक है, अब आप इस छोटे वाले त्रिभुज की बात करो, सिर्फ इसकी ए ओ बी की, तो इसमें ये कोण पता है, ये कोण पता है चालीस चालीस, तो आप ये वाला कोण बड़ी आसानी से निकाल सकते हो, क्योंकि आपको पता है एक त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है। तो ये वाला कोण निकल जाएगा। तो वही मैंने क्या किया, ये वाला कोण निकाल लिया, वो आ गया मेरा सौ। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन में तो आपको ये वाला कोण निकालना है ए सी बी। अब ये कैसे निकालें? तो हमारे पास एक प्रमेय होती है, वो क्या कि जो ये वाला कोण है और जो ये वाला कोण है, इसमें क्या हमारे पास संबंध होता है कि ये इसका आधा होता है, या फिर मैं ये कह सकती हूँ कि ये इसका दुगना होता है, है ना। तो अब अगर ये सौ है तो ये कितना होगा, ये आपके पास आ जाएगा पचास। तो यही मैंने यहाँ पर निकाल दिया। तो आपको एसी भी निकालना था, वो निकल गया आपका कितना, फिफ्टी। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चंस हमने आकृति वाले तो बहुत सारे कर लिए, कुछ रिक्त स्थान देखते हैं। खाली स्थान यहाँ पर है आपके पास। देखो यहाँ पर आपसे क्या कह रहे हैं, वृत्त का केंद्र वृत्त के डैश में स्थित है। जो वृत्त है उसका केंद्र कहाँ होता है, अंदर होता है बाहर होता है? अंदर, तो इसका आंसर आ जाएगा अभ्यंतर। ठीक है, फिर है एक बिंदु जिसके वृत्त के केंद्र से दूरी त्रिज्या से अधिक हो, वृत्त के डैश में स्थित होता है। सबसे पहली बात तो आप इसको, जो ये आपके पास खाली स्थान है, इसको अच्छे से समझिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा उसका आंसर क्या होगा। देखो यहाँ पर एक वृत्त है, वो कह रहा है जो इसकी केंद्र से जो त्रिज्या है केंद्र से दूरी त्रिज्या से अधिक हो। कह रहा है कोई भी एक ऐसी बिंदु है, उसकी पता है क्या, केंद्र से जो दूरी है ना वो त्रिज्या से अधिक है। मतलब कि अगर मैं यहाँ पर एक उदाहरण ये ले लूँ ओ और पी, ये इसकी त्रिज्या है पांच। अब कहीं पर एक ऐसी बिंदु आपको लेनी है जो पांच से ज्यादा हो, आप केंद्र से देख रहे हो, तो मैंने यहाँ पर ले लिया क्यू मान लो। अब ये पांच से ज्यादा ही होगी क्योंकि यहाँ तक ही तो होगी ना पांच, केंद्र तक, उसके बाद तो फिर ये आगे आ गई तो ज्यादा होगी। तो ये बिंदु है कहाँ, ये बिंदु केंद्र के बाहर बनाई हुई है, ठीक है ना। तो इसका मतलब वो बिंदु कहाँ पर होगी, केंद्र के बाहर होगी वो बिंदु। जैसे भी हमने किया केंद्र, सॉरी वृत्त के बाहर होगी वो बिंदु। जैसे भी हमने किया वृत्त, वृत्त का जो केंद्र होता है वो कहाँ होता है, अंदर होता है। इसी तरीके से ये वाली बिंदु जिसकी केंद्र से जो दूरी है वो त्रिज्या से ज्यादा होगी, तो वो कहाँ पर होगी, वो बाहर होगी वो बिंदु, ठीक है। चलिए थर्ड देखते हैं। इसमें आपसे कह रहा है वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का डैश है, तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को क्या बोलते हैं, व्यास बोलते हैं, ठीक है। फिर आपसे कह रहा है एक चाप डैश होती है अगर इसके सिरे एक व्यास के सिरे हो। सबसे पहली बात तो चाप है क्या चीज, अगर मैं ये एक वृत्त यहाँ पर ये बना लूं, ठीक है, तो चाप की अगर मैं बात करूँ ना, तो मान लो ये है वो चाप, कितनी भी हो सकती है चाप, देखो दीर्घ और लघु दोनों में से, ठीक है। लेकिन यहाँ आपसे कह रहे हैं जो चाप के सिरे हैं, मान लो ये दो वो चाप के सिरे हैं और वो ही मेरे व्यास के सिरे हों, ये रहा मेरा व्यास, व्यास के सिरे भी यही हैं, दोनों के सिरे एक जैसे हैं, तो फिर ये क्या बन गया, ये तो आपके पास अर्धवृत्त बन गया, बन गया ना अर्धवृत्त, तो आधा वृत्त, तो वही मैंने यहाँ लिख दिया अर्धवृत्त। तो जब भी चाप के सिरे और किसके, व्यास के सिरे बराबर हो, मतलब एक ही हो, तो वो क्या बनाता है, अर्धवृत्त बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट में आपसे कह रहा है वृत्तखंड एक चाप तथा डैश के बीच का भाग है। वृत्तखंड, वृत्तखंड अगर हम बात करें यहाँ पर तो क्या होता है वृत्तखंड, ये है ना वृत्तखंड, ये तो ये तो मेरी एक चाप है ये वाली, और ये जीवा है। चाप और जीवा के बीच वाला जो है वही तो आपके पास वृत्तखंड है, तो वही आपसे पूछ रहा है चाप तथा डैश के बीच, तो चाप तथा जीवा के बीच, ठीक है। चलिए लास्ट देखते हैं ये क्या है। एक वृत्त जिसके तल पर स्थित है उसे, जिस तल पर स्थित है उसे डैश भागों में विभाजित करता है। तो एक वृत्त कितने भागों में करेगा तल को, तीन में, एक अंदर, एक बाहर और एक वृत्त के ऊपर, है ना। जैसे वो केंद्र था वो वृत्त के अंदर था, जो वो बिंदु थी जो त्रिज्या से बड़ी होगी, ठीक है, वो वृत्त के बाहर थी और वृत्त के ऊपर एक वृत्त के ऊपर हो जाएगा, तो उसमें तीन भागों में विभाजित करता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है आकृति में ओ वृत्त का केंद्र है और पीए जो है वो पीबी के बराबर है, तो कोण ओपीए ज्ञात कीजिए। आया हुआ क्वेश्चन आपके पास है एग्जाम में।
आपसे यहाँ पर कह रहा है कि एक आकृति आपको दे रखी है जिसमें ये ओ जो है वो इसका केंद्र है और ये दोनों बराबर है, तो बताओ फिर ये कितना होगा, ये ये आपको बताना है। OPA, OPB कोण कितना होगा या फिर OPA कोण कितना होगा, वो आपको बताना है। ठीक है, देखो जब ये दोनों ही बराबर हैं तो इसका मतलब जो ये है OP वो AB के ऊपर लंब होगी, तभी तो ये दोनों बराबर हैं, बराबर भागों में बट रहे हैं। और जब ये लंब है तो यहाँ 90 डिग्री बना रही होगी और यहाँ भी 90 डिग्री बना रही होगी, इसका मतलब आपके पास OPA कितना आ जाएगा, 90 डिग्री आ जाएगा। ठीक है, छोटा सा क्वेश्चन है देखो, लेकिन देख के ऐसा लग रहा है कि कैसे होगा। तो अगर आपको ये पता है कि जो लंब होता है रेखाखंड को बराबर भागों में विभाजित करता है और 90 डिग्री का कोण बनाता है, तो आप इसे आसानी से कर सकते हो। ठीक है ना, चलिए नेक्स्ट आ गया एक चक्रीय चतुर्भुज। चतुर्भुज, चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है, पहले मैं आपको ये बता देती हूँ। देखो चतुर्भुज का मतलब तो आप सभी को पता है जिसमें चार भुजाएं होती है। चक्रीय चतुर्भुज भी वही होता है, ऐसा नहीं है उसमें चार से ज्यादा भुजाएं होती हैं या चार से कम होती है, बिल्कुल नहीं, चार भुजाएं ही होती है। लेकिन ना ये वो चतुर्भुज होता है जिसके जो सम्मुख कोण होते हैं, अगर मैं यहाँ एक चतुर्भुज बना दूं तो जिसके सम्मुख कोण मतलब ये वाले, या फिर आप इनको भी कह सकते हो, तो ये जो सम्मुख कोण है इनका जो योग होता है वो हमेशा 180 होता है, या फिर इनका जो योग होता है वो हमेशा 180 होता है, उन्हें बोलते हैं चक्रीय चतुर्भुज। ठीक है, तो पहला तो आपको यही पूछा गया है यहाँ पर कि उसके सम्मुख कोणों का प्रत्येक युग्म का योग कितना होता है, 180 होता है। ठीक है ना, अगला इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन देखो, कह रहा है आकृति में पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, आपको दे रखा है ये एक चतुर्भुज है, चक्रीय चतुर्भुज, इसमें आपको कोण पी दे रखा है, आपसे कह रहा है तो आर का मान ज्ञात कीजिए, आपको ये निकालना है। तो ये तो सम्मुख कोण है ना, तो चक्रीय चतुर्भुज में तो सम्मुख कोणों का योग कितना होता है, 180 होता है, तो ये 80 है तो ये कितना होगा, 180 में से इसको माइनस कर दो तो आ जाएगा आपका ये 100 डिग्री। बाई चांस अगर ये दे रखा होता और ये निकालना होता तो, तो सेम वही करते, क्योंकि ये भी आपके पास क्या है, सम्मुख कोण है, तो एक दे रखा है तो दूसरा हम आसानी से निकाल सकते हैं उसको 180 में से माइनस करके। ठीक है, चलिए लास्ट क्वेश्चन और कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 10, फिर ये हमारी आज के 10 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। खाली ऐसे ही क्वेश्चंस नहीं आएंगे कि यही क्वेश्चंस आए, आप सिर्फ यही प्रिपेयर कर जाओ चैप्टर के, ऐसा कुछ नहीं है। चैप्टर तो आपको पूरा प्रिपेयर करना है, लेकिन हाँ ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं जो बार बार रिपीट हो रहे थे एग्जाम में, पहले प्रीवियस ईयर में काफी बार ये क्वेश्चंस आए हुए हैं। दूसरा सारे आकृति वाले क्वेश्चंस आपने देखा ज्यादातर, और कई बच्चों को बहुत दिक्कत होती है कि आकृति वाले क्वेश्चंस को कैसे करें, कौन सी प्रमेय लगानी है कौन सी नहीं लगानी, नहीं पता चलता, इसलिए सिर्फ ये कुछ Important Questions मैंने यहाँ पर दिए 1 मार्क के। ठीक है ना, चैप्टर आपको लेकिन पूरा करना है। चलिए आगे देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, कह रहे हैं दी गई आकृति में एडी जो है वो समांतर है बीसी के, और बी सी ए दे रखा है आपको ये वाला कोण 40 डिग्री का, आपको डी बी सी निकालना है। कहाँ पर है भाई डी बी सी, ये वाला कोण आपको निकालना है, इसका मान ज्ञात करना है। कैसे करेंगे? सबसे पहली बात तो देखो ये जो 40 है ना, तो ये भी 40 होगा। क्यों? क्योंकि ये एक ही वृत्तखंड पे बने हुए कोण है, और जब भी एक ही वृत्तखंड पे कोण बनते हैं तो वो दोनों बराबर होते हैं, तो ये मेरा 40 होगा, ये तो मुझे पता चल गया। चलो अब एक चीज मुझे दे रखी थी कि जो ए डी है वो समांतर है किसके, बी सी के। अब जब ये दोनों समांतर रेखाएं हैं तो इसका मतलब जो ये दो समांतर रेखाएं हैं, इसका मतलब जो ये बी डी है ये मेरी तिर्यक रेखा है, और जब ये मेरी तिर्यक रेखा है तो ये 40 है तो ये भी 40 होगा। क्यों? एकांतर आते कोण होंगे ये, है ना। जब समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा काटती हुई जाती है तो 8 कोण बनाती है, बनाती है ना, तो इसका मतलब ये कौन से हो गए मेरे एकांतर कोण, ये वाला और ये वाला, तो ये भी 40 होगा, तो ये मेरा आ गया 40 और मुझको यही निकालना था 40। तो देखो आकृति देख के ऐसा लग रहा था कि इसको हम कैसे निकालें, दो त्रिभुज बने हैं, कई बच्चों के दिमाग में होगा त्रिभुज बने हैं तो त्रिभुज वाली लगाएं, ठीक है, पर हमारे को फिर ये नहीं पता था तो इसको कैसे निकालें, है ना। तो इसलिए मैं बोलूँ बार बार आपको, खाली ये नहीं है कि वृत्त वाला चैप्टर है तो सिर्फ आपको इसमें वृत्त की जो प्रमेय वगैरह है वही इस्तेमाल करनी है, वही यूज करनी है, बिल्कुल नहीं। आप इसमें त्रिभुज की भी लगा सकते हो, जैसे कि लगाई है हमने कई क्वेश्चनों में लगाई है ना, तो सारी प्रमेय आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, कथन तो सबके पता होने चाहिए क्योंकि प्रूव नहीं करना है यहाँ पर, उन कथन का ही यहाँ पर काम आ रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन टेन क्वेश्चन आज हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिए हैं इस चैप्टर के। अब नेक्स्ट क्लास में हम क्या करेंगे, अपने नेक्स्ट चैप्टर के क्वेश्चंस देखेंगे जो वन मार्क के कुछ Important Questions होंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.